कि कि ये जैघ्य बारत में यूस करते हैं यह सा पेपर ग्लास करते लिए हश्प भी हाफ कौन्टिटी में है यहां तक हमें देना है और पंद्र जाटे उपर 25 रॺंओ के लिए हमें हाफ से ज्यादा हमें देना है सरु करेगे इतना हम 15 वे 15 समय उपर के लोगों को देगे बस 25 समय बीप्शो के लिए बस इतनी कॉंटिटी में यानि कि ऐदै कॉंटिटी में हमें अपने'S कम ॥े Pourquoi तो सुभा और शाम, दो टाइम हम हाफ कप ले सकते हैं इक बाद ज्शेय्जान में रखने हैं वह हमें सुभा नहीं लेनेrie यानि कि जो भी रिस्टिदारों और फेड़ों के साथ심 शेर्क करेये और इस उनहें भी बताईये कि यह कारणने कर आगो जाता है अरणुसी के पान करें। सबसे पहले अरणूसी के पान के पाणशी लीए है और पितिना के नियुक्त आखंग। अरणूसी के पान कीby करें। कि टेशान उनती ऎ Representative- अ्रणूसी के पान के एक कपड़ें। आपको आरणूसी के पान कि आप की ही टोर। अच्छी तरह से आप देख लग के पान कैसे होते हैं इस तरह से लंबे होते हैं इस तरह से मेरे सारे पान है उसे पूस लिया है और एक बात में बताने चाहूगे कि यह जो अच्छी दवाई साबित होती है इस तरह से हम इसे केची से कट कर लेगे और हमने लिया है अध्रक अध्रक को लेकर मैंने उसके बारिक टुपड़े कर लिये है और काली मिच मैंने दस ते बारा नंग लिया है अजवायन आधी छोटी चम्माच तुलसी के दस ते बारा पान मिन लिये है चोटा सब गुड़ का टुकड़ा आधा चम्माच हल्दी पावड़ा सबसे बहले हम अध्रक और काली मिर्च और अजवायन को कूट लेगे इस तरह से खरमी डालकर इससे हम ап बारिक पीछ लेगे अधी चम्माच together हना मोटा-मटा कूट लेना है इस तरह से मोटा मटा सब लेना है अब हमें एक पतिले में एक लिटर पानी लेना है एक लीटर पानी लेना है एक लीटर से ज्यादा भी नहीं और कम भी नहीं और इसमें जो मसाले कुटे है वो डा लेगे फिर जो अर डूसी के पान के बारिक टुकड़े किये है वो डा लेगे और तुलसी के पान मैंने यहां पर बारा नंग लिए है एक छोटा सा टुकड़ा गुड़का लिया है गुड़ा में ज्यादा नहीं डालना है बस एक छोटा सा टुकड़ा डाल दे आधा छोटी चमचल्दी पावडर और इसे स्टवपर हमें मीडियम आज पर उबालना है ज यह एक लिटर पानी में मैंने सारे इंग्रिडियंट्स डाले है और एक लिटर पानी में से आधा से कम याने की 400 ml हो जाए तब तक इसे हमें उबालना है आप देख रहे हैं कि हमारा ये कड़ा उबल रहा है और आधा से कम कॉंटिटी में आ गया है इसके रसे में चान लेना है इस वाद में बिले ही कड़ा कादा है लेकिन ये बहुत ही गुनकाली है